हैलो फ्रेंट आप देख रहे हैं मीरा टीप चैनल हमारे इस चैनल में आपका श्वागत है फ्रेंट आप लोग को पता है कि सर्दी को मौसम शुरू हो गया है और सर्दी के मौसम में हमारा इसकीन एकदम ड्राई हो जाता है सर्दी के मौसम में जो हवा चलता है सीधे हमारे स्कीन पर ही असर करता है जब सीधे स्कीन पर असर करता है तो मानिए कि हमारे चेहरे में जो भी हमारे स्कीन में नमी है उस सारा खतम हो जाता है उसके वज़े से हमारा स्कीन एकतम ड्राई हो जाता है हमारा इस्कीन ठंडी के मौसम में फटना सुरू हो जाता है एकदम खिची-खिची से हमारी इस्कीन हो जाती है तो आज मैं आप लोग को इस वीडियो में यही बताने वाली हूँ कि ठंडी के मौसम में अपने इस्कीन का कैसे ख्याल रखें देखे फ्रेंट बहुत जरूरी होता है सर्दी के मौसम में अपने इस्कीन का देखभाल करना अगर सर्दी के मौसम में आप अपने इस्कीन का देखभाल नहीं करेंगी तो और आपका धीरे-धीरे इस्कीन ड्राई होते जाएगा और आपका चेहरा बहुत अजीब से देखने लगेगा एकदम चेहरा खीची कीची से हो जाएगी और चेहरा आदम फटना शुरू हो जाएगा आप तो देखे होंगे बहुत लोग का चेहरा ठनी के मौसम में इतना फट जाता है तब चेहरे से खुन भी निकलने लगता है इसलिए सर्दी के मौसम में बहुत जरूरी होता है इसकीन का देख़ल करना आज मैं आप लोग को यही बताने वाली हूँ कि सरदी के मौसर में अपने स्कीन का कैसे देख भल करें तो देखे, आपको लेना है एक कटोरी उस कटोरी में आपको डालना है एक चमस सहद और एक चमस कच्चा दूद अच्छे से मीच कर लेना है मिक्स करने के बाद आपको लेना कॉटन कॉटन के सहाति से पहले अपने इस्कीन को अच्छे से क्लीन करने के पहले दिडात है दो है दर न सब स्थेया हो गया है फ़त शुरूँ हो गया है आप कोटन के मतसे क्लीन करें कि अब पहत ले Luck दूसरी आपको डालना है एक चमाष्ट रोजवाटर यानि एक चमाष गुलाब जयल ताल दो Absolute में आपको डालना है एक चमश ग्लिंसीर डालने के बाद आपको डालना है एक चमश शहद आप सबको पताई है कि सहद में कितने गूर हैं सहद हमारे सहद के लिए भी फायदे मंदे हमारे म겠지만 यहाद डालना एक चमश शहद और आच्छे से मीक्स करने के बाद फिर से यापको लेना है कौटन के सहायते से आप अपने स्कीन पर अच्छे तरीके सेक मिनद तक लगा लें cotton के मदद से जैसे मसाज करते हैं उसी परकार से आपको अच्छे से cotton को घुमाते हुए इसकीन पे लगाना है इसकीन पे लगा करके आप उसको छोड़ दीजिए रात भर के लिए आप ध्यान में रखें कि इसको स्रीप रात में ही लगाना है दीन में नहीं रात में लगा करके आप छोड़ दीजिए जब आप सुबह उठें तो अपने इसकीन को ठंडे पानी से धोए फिर आप लगातार ऐसे करते रहे और आप देखिएगा कि आपका चेहरा जो ड्राई हो गया था इतम सुखी सुखी हो गये थे उसमें नमी आ जाएगी और आपका चेहरा खिला-खिला हो जाएगा कौन नहीं चाहता है अपना चेहरा चमकते हुए देखने के लिए सबका मन होता है कि हमारा चेहरा चमकते रहे तो फिर आप इसको लगातार करिए और देखिए आपकी चेहरे में कितनी गुलू आ जाएगे आपकी चेहरा चमकना शुरू हो जाएगा सर्दिक मौसम में भी आपका चेहरा खिला-खिला दिखेगा यही थी जनकारी यह जनकारी आपको कैसे लगे हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताईएगा मैं मिलूंगी अगले वीडियो में एक नए जनकारी के साथ तब तक के लिए थाइंक्यू फ्रेंड